असलाम अलेकुम जी, in this lesson we are going to learn के illustrator में pen tool कैसे use किया जाता है so हम यहाँ पे pen tool की basics को पहले देखेंगे और उसके बाद कुछ shapes को बनाने की कोशिश करेंगे so without wasting any time, let's get started तो illustrator में मैंने एक और file create की है, यहाँ पे कुछ experiments करते हैं pen tool के साथ तो पहले मैं आपको एक shape draw करके दिखाता हूँ और इस shape understand करते हैं, यह shape कैसे create की गई है so अगर मैं shape की selection करता हूँ, और अपने direct selection tool पे आता हूँ so जैसी मैं direct selection tool पे click करूँगा, इस shape के अंदर जितने भी anchor points हैं जिसकी मदद से यह shape आपके सामने है, वो सारे के सारे anchor points मुझे visible हो जाएंगे so मैं इस direct selection tool पे click कर रहा हूँ, और यहां पे आपको कुछ anchor points नज़र आ रहे हैं so आपको चार anchor points नज़र आ रहे हैं, जिससे मिलके यह shape draw की गई है, ठीक है इसके बाद circle की तरफ आते है, circle को देखते हैं जिसमें कितने anchor points है, इसको हमने draw किया, direct selection tool पे आए, और यहां पे भी आपको 4 anchor points नज़र आ रहे हैं, ठीक है, इसके लाबा कोई और shape draw करके देखते हैं, for example, star tool हम एक draw करके देखते है, ठीक है, और direct selection tool पे आते हैं, सो यहां पे आपको ज्यादा anchor points नज़र आएंगे, जिसे मिलके इस shape को बनाया गया है, इस shape को draw किया गया, सो यह जितने भी anchor points हैं, यह हम लोग pen tool की मदद से भी create कर सकते हैं, जैसा कि यहां पे आपको left side जो tool box है, इसके अंदर आपको एक pen बनावा नज़र आएगा, सो मैं इस pen पे click करों, और इसके बाद हम अपने canvas पे आके, अपने artboard पे आके, एक scare को draw करते हैं, तो scare कैसे draw किया गया, तो इसमें 4 anchor points थे, तो हम 4 anchor points create करते हैं, तो मैंने यहां पे click किया, एक anchor point add हो गया, ठीक है, इसके बाद मैं यहां पे click करों, तो अगर आप बिल्कुल vertical line, बिल्कुल horizontal line, या बिल्कुल 45 के एंगल पे अगर आप एक line draw करना चाहरे हैं, pen tool की मदद से, तो आप इन anchor points को use करके draw कर सकते हैं, तो मैंने यहां पे, अपने shift को press करके, click किया, तो आपकी बिल्कुल horizontal line ए create हो गई, इसके बाद मैं नीचे आके एक और point add करता हूँ, ठीक है, इसके बाद यहां आप एक और point add करते हैं, और अपनी shape को close करते हैं, अभी आपकी shape closed नहीं है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ, हम in fill colors को convert करते हैं, stroke के अंदर, तो यहां पे आप देख सकते हैं, आपकी shape अभी complete नहीं है, तो इस shape को हम complete करत हैं, और अगर मैं वापस initial point पे जाओं तो आपको pen के साथ एक छोटा सा circle बनावा नजर आएगा, इसका मतलब है कि हम अपनी shape को draw करके initial point पे वापस आ गए हैं, और अब यह shape हमारी close हो जाएगी, ठीक है, यह हमने एक scale को draw कर लिया, और बिलकुल वैसे ही जैसे हम बाकी scales को resize कर रहे थे, उनको move कर रहे थे, बिलकुल हम इस scale के साथ भी वैसे ही कर सकते हैं, तो हम दोबारा direct selection tool पे click कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि this scale is made up of four anchor points, ठीक है जी, इसके बाद अगर आप कोई rounded image create करना चाहते हैं, जैसा कि हमारे पास एक circle है, तो circle को create करने के लिए हम क्या करेंगे, मैं यहाँ पे एक anchor point add कर हूँ, तो पहले मैं आपको एक circle दिखाता हूँ, circle किस तरह anchor point से मिलके बनावा है, तो इसका एक यहाँ पे anchor point है, एक इस जगा पे है, एक नीचे है बिलकुल bottom पे और एक बिलकुल left side पे है, तो अगर हम बिलकुल ऐसे ही anchor points add करें, और उन anchor points के जो angles हैं, उनको कुछ इस तरह से adjust करें, तो हमारा बिलकुल एक circular shape create हो जाएगी, ठीक है जी, तो pen tool लेते हैं, मैं यहाँ पे click कर हूँ, ठीक है, और let's click here, और इसको click करने के बाद मैं drag कर रहा हूँ, ठीक है, इसके जो handles है हमने बिलकुल सीधे रखने ह इन handles को बिलकुल सीधा कर लेते हैं, ठीक है, यहाँ पे नीचे आते हैं, यहाँ पे click करके मैं drag कर रहा हूँ और handles को बिलकुल सीधा कर लेते हैं, ठीक है, मैं बिलकुल इसके सामने आ रहा हूँ, और यहाँ पे click करके इन handles को सीधा कर लेते हैं, और मैं वापस आ रहा हूँ और इस original जो हमारा origin था मैं इस पर click कर रहा हूँ और इसको drag करता हूँ और मैं इन points को भी सीधा कर लेता हूँ ठीक है तो हमारी somehow एक circular image create हो गया, this is not a very rounded image लेकिन this is how we can create the rounded objects और अगर हम straight lines को draw करें तो we can create very sharp images तो यहां पर हमारे पास एक exercise है, यह दोनों images आपसे share कर दी जाएंगी आप इसके ओपर कुछ experiments भी कर सकते हैं, तो यहां पर हम इस image के ओपर कुछ experiments करते हैं और देखते हैं कि हम इस तरह के objects कैसे create कर सकते हैं, pen tool को use करते हुए और next lesson में हम लोग देखेंगे कि pen tool को use करते हुए हम लोग complex images कैसे create कर सकते हैं मैं यहां पर image पर आता हूँ, मैं इस पर click कर रहा हूँ, और layers में जाके मैं इसको lock कर लेता हूँ यहां पर आपको इसकी selection नजर आ रही है, मैं इसको यहां से lock करता हूँ और इस shape को draw करते हैं, ठीक है, यहां से pen tool लेते हैं, pen tool जब भी आप use करेंगे कोशिश करें कि उसका जो fill है उसको none कर दें और उसके stroke को कोई भी आपके लिए resign कर दें, इसको हम black कर लेते हैं और fill को none कर लेते हैं, ठीक है जी, यहां से pen tool लेते हैं, और मैं जो red dots हैं सिर्फ इसके उपर click करूँगा और हमारी एक shape draw हो जाएगी, so मैं यहां से start कर रहा हूँ, shift को press कर रहा हूँ, ताके हमारी sharp जो lines हैं वो बिलकुल एक खास angle में create हो, so यहां पर click किया, यहां पर click किया, और वापिस यहां पर click किया, so हमारी एक यह shape draw हो गई है, you can also call it as a diamond shape, इसके बाद हम next shape पर आते हैं, यह star shape है, so pen tool की मदद से, we can actually create a star, बिलकुल middle से click कर के इसको start करते हैं, और बढ़ी असानी से, lines create कर सकते हैं, dots के ओपर click करते हुए, ठीक है, so this is how you can create a star, इसके बाद हम इस shape के ओपर आते हैं, यह भी बिलकुल वैसा ही, it's a very straight object, दुबारा से pen tool लेते हैं, यहां से start करते हैं, और अपने इस object को create कर लेते हैं, ठीक है जी, और इसके बाद क्योंकर यह close shape है, तो हम इसको color भी assign कर सकते हैं, so मैं इसके copy generate कर हूँ, alt को press कर रहा हूँ, इसके copy generate कर लेते हैं, इसके stroke को fill में convert कर लेते हैं, symbol मैं इस symbol पर click कर रहा हूँ, और इसको fill में जाके एक color assign कर देते हैं, ठीक है जी, इसके बाद अगर आप इसको color assign करना चाह रहे हैं, that is somehow a red color, तो आप यहां से जाके उसको एक red color assign कर सकते हैं, अगर आप अपने star को कोई भी color assign करना चाह रहे हैं, तो बिलकुल ऐसे ही आप अपने star को भी एक color assign कर सकते हैं, so this is how you can create objects using pen tool, so next lesson में हम लोग थोड़ी सी complex चीज़ों को देखेंगे, so see you in the next lesson, thank you so much.